गुर्मानी बच्चो बच्चो आजम साथी पक्षा का पाठ है नवा पाठ है आपका ये बच्चो तो पाठ का नाम है दिली तो दिली क्या है बोलो हमारे भारत की राज़तानी दिली है समझना रहे आपको तो आपने राश्क्रिय प्रतिकों के बारे में देखा और पड़ा अगर आपको निभन्द के रूप में दिली के बारे में निभन्द लिखिये आईसा आपको कहा जड़े तो आपको आपके बार्ट लिखकर उसको निभन्द लिख सकते हैं तो देखो दिली में क्या क्या है दिली हमारे दिये क्यों स्पेशल है अब उसे राजदानी क्यों माना है इसके बारे में खोड़ी सी चांतर याज़ा प्राफ्ट करेंगे बच्चो तो देखो क्या है दिली का चित्र है या मापक दिली का चित्र आरा है आपको देख बढ़े ताजमहल है, तो देखो यहाँ पर दिली की थोटी सी मानिटी आखेर सामने है, भारत की राजगानी दिली के विभिनिस भानों का परिशे कराना इस पार्ट का उद्देश है, देखो, यहाँ दिली पार्ट का उद्देश यहाँ है कि भारत की राजगानी दिली है, तो दिली परचे कराना इस पार्टम कुतेश है भारत हमारा देश है भारत हमारा देश है दिल्ली इसकी राज़धानी है इस विशाल नगर में हम पुराणी और नई सब्धावन की जलख पा सकते हैं इस विशाल नगर में हम पुराणी और नई सब्धावन की जलख देख सकते हैं एक बदर हम क्या देख सकते हैं तो वही से बहुत सारे स्कान भी लम पर देख सकते हैं हम यह क्या है देखो यह वंदेख करे हैं कि लालखिला है क्या है यह लालखिला है तो लालखिला इसके लिए प्रसिद्र है तो आज़म देखें देखओ लाल खिला बहुत प्रसिद है क्या है दिल्ली का लाल खिला बहुत प्रसिद है इसके दीवाने आम और दीवाने खास देख में लायक है दीवाने अधर अलकटे रुम तहा गोडे बलू दीवाने आप में 60 सुन्दर कंबे हैं क्या है? अलकटे रुम तहा गोडे बले निक कंबे अरवत्तु सुन्दर वाज तहा कंब बढ़नाव नोडब बहुतु जो लाग पत्थर से बने ही इसके तो लाग फिले को लाग पत्थर से बनाया गया है इसलिए हम उसको क्या करें है? लाग फिला करें जाहिए लाग मिस सेटो दीवाने खास संध्य मर्मत से बनाए संध्य मर्मत मिस अंदू तशिले संध्य मर्मत से बना हुआ है इसकी भीतरी दीवारों की नक्षी बहुत बड़िया है। तो लाल खたम की निए और क्रावास क्रुक्षू बचोू। तो लाल ख्रा और और किसल यह रोज प्रसीद्य है यह भी आपर देश्क देख सकते हैि अगर आप वीकली में की का है आपके लिए यार्स प्रषुन को सब्सक्जाएगा तो आप ये करके करके उसके पड़ाय में वार उतर देर जाएगा तो देखो यहांपर लाइफ पास ही जामामस्डित है देखो आप देखेएँ हैं इसका चिक्त्र देखेएएं लगाय फिले के पास इसमा कदर नहीं क्या है जामा मस्जीद है यहां बहुत बड़ी मस्जीद है यहां मुगल बादेशाम की शार शौकत की यारगा है यहां की इसी को किस ने बनाया जामा मस्जीद का नेगां किस ने किया मुगल बादेशाम को यहां पर शासन था तो अगर आप जामा मस्जीद की नक्षय भीयाने वहां पर उग गए नक्ष도 potem 그거 देखेंगे तो आपको अब मगल मादशा की शार-अशोगत कई स्टी थी उनकी उयादगर यैख अवाज़ित देगने के लिए हमें मिलती ही रहे उसके बाद आपको बिलता है कुटुप मेनाथ जब कुटुप मेनाथ रजीशा है क्फुप मेनिननने क्या है कुटूभ पीना सितना लमभा है आप उसके बारे में पोरी सी चांग लएखा तो नोव सकते हैं बचो देखो कुटूभ मीना दिली से पोरी दो देखो केंट गिली की आस पइस की चीज़ और इस कारवे आप देश सकते हैं द्शुत हो सकते हैं प्रवास पीजा सकते हैं बच्छो तो, कुतुब मीनार दिखो जिली से कोडी तूर कुतुब मीनार रहे कोडी से तूर जाने पर आपको क्या निरेगा? कुतुब मीनार मिलेगा आस्मार से पाते करने वाली आस्मार आप आशजाय तो आपको खुतुम मीना देखनें तो आपको खुतुम मीना देखनें जरूर प्राफ्ट होगा बच्छो आपको एक बायत दिन ना देखनें तो आपके हम समसद गोवन के सब कहा है बलो एसब दिली में है दिली के आज़ पास के स्थान यहां पर है तो समसद गोवन में क्या है देखो नई दिली की शोखा अनूखी है शोखा में अलरवन दू लुपने संतर अतर अतली शोखा अनूखी है नोटिक फुम्प सुंदर अवागी देखी दी भारा सरकार का सचीवाले लेवी पर है भारा सरकार का सचीवाले कहा है दिली पर है दिली में है समसद गोवन का बड़ा रमणीया है क्या है समसद गोवन रमणीया में सुंदर है यहां गोला का सदन संसार में क्या है संसार में निराला है संसार में इरादा में जगत्ति न लिए तो तुम को सुंदर वादु मता मदू संसथ भवनाता है तो अब क्या है लोग सभा है और क्या है इसमें राज्य सभा है कि अधिरेशन इसी सदन में होते हैं लोग सभी ऐसदन राज्य सभी ऐसदन अधिरेशन आगलों इवन संसे भवन अधिरेखन है तो दिलीनी क्या है और क्या थे आपको प्रृशन कूछा जाए न बचोर तो आपको संसक भवन क्या है संस्धोन कहा है और कैसा है वहाँ पे क्या क्या कोचा है एसा आपको लिपना है तो आगे देखेंगे दिली में राष्ट्रपती भवन क्या में राष्ट्रपती भवन है तो राष्ट्रपती भवन कैसा है देखो राष्ट्रपती भवन भार के राष्ट्रपती का निवास स्थान है राष्ट्रपती का भवन क्या है जहां पर जिसपर छुनावनें के अनुसार चुना जनता चे चुनाव करके जो राश्चापती बनता है। उसका स्थान बता है राश्चापती वर्माँ कर निमास होता है। राश्रपती देश की दर्शों के अपने अक्लियों का आदर सब्कार इहीं पर कर सकते हैं अगर किसी में देश थे हमारे देश थे बूरत बेर विदेशियों से विदेश थे अगर कोई राश्टरपुति को मिलने आए तो वहां पर अभिपों का आदर सत्वा करने के según के लिए Next Room में कोई साथ हमारे राश्टरपुति गवक포 रखा जाता है इस भवन के एक और भाग में वस्तो संगरा रहे भी है, देखो आप देख रहे हैं, बच्छों कितना बड़ा है यहां पर देखो, अब दूसरी तरफ क्या माई यहां पर वस्तो संगरा रहे हैं, आप वस्ता ही है, आप अगर तक दिती जाएंगे, तो आपको इसका स्मरण भ करने भी सेटेगे, और आपका अबला रखा, राश्तरपती भवन हो गया, खुदुप मिनार हो गया, लाल किला हो गया, और आपका क्या है यह इसमें क्या-क्या है, यह आप आउप देख सकते हैं, तो देखो, इसमें है, इसमें कई अमूल्य प्राश्य वस्तों को संगरा इसमें है, यहां पे राश्तरपती भवन है ना, राश्तरपती भवन में यह तरफ उस्तों संगरा काले रखा हो गया है, राश्तरपती भवन में क्या क्या होता है, राश्तरपती का निवास बता है, और राश्तरपती का भारले बता है, और देश्ती देश्ती के आचिस आ प्राये हुए महमानों तो महमान स्वांति होता है और क्या होता है कि इसमें कई अभूलत राज़ी गोस्तों का साउन रहा गए जो हम आपनी नली सेट आपके आपका अइसे चीज़ों को हम आपको सम्दा रेड़ने बचों देख सकते हैं दिली के इसके अलावा राज़ार्ट है शांतीवन है राज़ार्ट किसे कहते हैं जहां पर गांधी जी की समाधी कोती है शांतीवन होता है और जंतरमंतर होता है जन्तर मंदर किसे कहते हैं यहां पे पुरान ये समाने के वस्तों का संरा होता है वहाँ पर, कान फ्लेस होता है डिरला भोन भी है, लक्षमी नारायन का मंदिर है इस अनेक दर्शमिया स्थान यहां पर देख सकते हैं इसके अलावा अगर आप बिगली से थोड़ी दूर चाहेंगे तो आपको आवरा मिलेगा आवरा भी क्या है? अबाहम कह सकते हैं कि अमापे क्या है? ताजमहल है ताज महल यहुला नदी के किनारे है और यहुला नदी के किनारे रहा ताज महल को लिर्मान किस ने किया, शह जहाने किया, किस के लिए किया, अपनी पति मुंतास के लिए आद में किया यूज मेरी देखो, इतना बड़ा महल है, यह सब हमारे भारत के क्या है, बहुत अच्छ स्थान होते हैं और यहां क्या दिखाते हैं भार्दिय प्रंपरा को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं तो बच्छक आपने दिली भी गए मुस्तव में मुस्तव की बात कर रही हूं समसर्पोगन देखा लाजदिया देखा राश्टरपती भुगन भी देखा अगर आप नहीं दिली जाएंगे तो इनका दर्शन जरूर करके आएंगा तो आपका पाट इमाट पर खतम होता है आपको यह पाट अच्छे से पढ़ो और इसके प्रश्ण उतर भी आपको दिया जाएगा और नोट भी इतना है धन्यमाद बच्छों